अब ये स्टेटेस्टिक्स के अंदर आज कुन सा टॉपिक होगा वो टॉपिक होगा ये अब इसको किस तरह से सिखाएंगे तो मैं पूरा का पूरा इसको डिजिटल स्क्रीन पे सिखाऊंगा सबसे पहले मैं questions लिखूंगा questions के बाद question में कैसे formula यूज करना है formula यूज करने के बाद किस तरह से उसको solve करना है 4 seconds का मैं gap दूँगा 4 seconds का gap के बाद हम लोग क्या करेंगे कि उसको मैं solve करूंगा उसके बाद last 4 seconds का मैं solution रखूंगा तो आप उसका screenshot ले सकते हो तो बिना देर किये सबसे पहले चलते हैं हमारी digital screen की और हाँ तो दोस्तो हम लोग आ गये हैं हमारी digital screen के और यहाँ पे लिखा है the following data represent monthly income of worker of a factory their mean तो यहाँ पे पता चल जाएगा कि हमको find क्या करना है mean find करना है तो और यह जो दिया हुआ है वो हमारा question बन जाएगा अब statistic के कोई भी answer लाने के लिए आपको तीन चीज़े करनी पड़ेगी सबसे पहले तो आपको question भई यह तो आपको दिया हुआ ही है second इसके बारे में आपको बनाना पड़ेगा formula और formula के इसाब से लिखा हुआ है two thousand से लेके three thousand यह question में दिया हुआ है तो यह part पूरा हो गया उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है three thousand से लेके four thousand तक तो यह part भी हमारा पूरा हो गया फिर यहाँ पे लिखा हुआ है four thousand से लेके five thousand तक तो यह तीसरा वाला भी हमारा पूरा हो गया and similarly directly of 5000 से लेके 6000 तक और यहाँ पे 6000 से लेके 7000 तक और यहाँ पे 7000 से लेके 8000 तक और last यहाँ पे दिया हुआ है 8000 से लेके 9000 तक अब यहाँ पे इसके बाद next thing जो आ जाएगा frequency यह number of worker जो लिखा है वो कुछ नहीं है frequency है तो यहाँ पे देख लेंगे 2 फिर यहाँ पे लिखा हुआ है 3 फिर यहाँ पे लिखा हुआ है 7 फिर यहाँ पे लिखा हुआ है 15 फिर यहाँ पे है 25 यहाँ पे हो जाता है 16 और यहाँ पे हो जाता है 12 अब यह मुझे टोटल करना पड़ेगा और टोटल जो करेंगे उसको यहां पर एन बोलेंगे हाँ दोस्तों टोटल कर लेते हैं दो और तीन पांच 5 15 20 27 27 और यहां पर 6 और 12 और यह जो टोटल हो जाएगा एक सेकंड इतरा स्क्रीन हो गया утल कितना हो जाएगा आदि हमारा क्या हो गया डोटल अब ठोड़ी स्क्रीन से आगे बढ़ते हैं और यहां पर मैं एक रेंडम लिग लेता हूं थोड़ा साथ दूर जाके कलर चेंज कर लेते हैं फॉर्मिला क्या हो जाएगा फॉर्मिला इस इक्वल टू एक्स बार का मतलब क्या हो जाता है ए प्लॉस सीग्मा एफाइडी आई अपॉन एन इंटो सी अब कहने का मतलब यह हो ज कर लेंगे तो भी कुछ ज्यादा आ जाता है इसलिए सबसे पहले देखो आपको समझाता हो किस तरह से किसी इस में से एक्साइज निकलता है एक्साइज माई मीड वैल्यू तो मीड वैल्यू क्या हो जाएगा यह लोवर लिमिट प्लस अपर लिमिट फिर से लोवर हो जाएगा यह 4500 के बाद यह 5500 हो जाएगा पूरे सम के अंदर में एक मिस्टेक करूंगा और आपको कॉमेंट में ढूनना है कि वह मिस्टेक कौन सी है ठीक है यह हो जाएगा सेवन डबल जीरो और यहां पर 8500 यह हमारा एकसाई हो गया अगर आप इसको एकसाई एकसाई से मल्टिप्लाइ करो के तो 6500 इंटू 25 यह कुछ जादा बड़ी फीगर हो जाती है और बाकी यहां पर 20 तो ही है तो इस एडवाइजेबल के हम यहां पर क्या करें डी आई करें अब यहां पर चो डी आई हो एक बार यहां पर बोलता हूं कि यह आपने C से डी वाइड किया हुआ है इसलिए मैं यहां पर C से मल्टिप्लाइ कर रहा हूं और सब में से आपने A को माइनस किया हुआ है इसलिए यहां पर हम लोग A को क्या कर रहे है एड कर रहे है ठीक है तो आगे बढ़ते हैं सबसे पहले डिए अब डिए कैसे निकलेगा एकस माइनस एक उसी तो सबसे पहले में यहां पर रैंडमली कोई भी एक एद्यूम में ले लेता हूं यहां पर मैंने एद्यूम ले लिया इसको एड़ अब मैं औरली करूंगा आप अगर ये देख रहे हो तो आप Kelsey भी साथ में ले सकते हो 2500-5500 is equal to 3000 और 3000 divided by class interval जो है वो 1000 का है ये 2000 से 3000 का तो ये आप करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा minus 3 और एक बार ये समझ गए तो ये minus 1, 0 और यहाँ पर हो जाता है 123 कौन सा है हमारा Sigma FIDI तो यहाँ पर FIDI को सम टोटल करना है क्या हमारे पास FIDI है जनता जानना चाहती है क्या हमारे पास FIDI है the world wants to know नहीं है तो हम FIDI निकाल देते है तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ FIDI तो FIDI कैसे आएगा अब ज़्यादा कोई rocket science नहीं है FIDI is multiply FI into DI या F into D तो यह है हमारा F यह है हमारा D तो F कितना है 2 D कितना है 3 तो यह कितना हो जाएगा minus 6 यह कितना हो जाएगा minus 6 7 बन्जा लेकिन minus में तो 7 यह हो जाएगा 0 25 बन्जा तो कितना हो जाएगा 25 यह कितना हो जाएगा 32 और यह कितना हो जाता है 36 अब moral of the story क्या हो जाता है इसका भी एक shortcut answer है यहाँ पर अगर मैं इसको ले लू 6 plus 6 12 और minus 7 तो क्या हो जाएगा minus 19 और यह एक बार अगर आप total कर लो तो that is 5 and 2 7 13 that is 3 5 2 7 13 6 3 9 93 तब इसको plus minus करोगे तो कितना हो जाएगा 74 तो screen को थोड़ा सा और side में ले लेते हैं और अब वापिस एक बार अच्छे से में formula लिखता हूं तो formula हो जाएगा x bar is equal to a plus sigma fi di upon n into c call करूँ तो यहाँ पे आपको पता है 5500 को मैंने यह लिखा था यही figure को यहाँ पे मैं लिख देता हूं 5500 plus जाते हैं अब हमारा next object q क्या है sigma fi डूणना तो यह जो है that is एक second यह जो है that is 74 74 हमारा fi di का total है तो 74 is fi di और वापिस जाएंगे तो यह हो जाएगा 74 upon n कितना है frequency का total तो frequency का total तो यह 80 है तो वापिस screen पे score अगल के जाते हैं और यहाँ पे लिखते हैं कितना 80 और यहाँ पे हो जाता है 1000 1000 क्या है class length अब इसको अगर आप plus minus करोगे तो यह हो जाएगा 5500 plus 74,000 divide by 80 अगर मैं इसको cut कर दूँ तो वापिस एक बार आ जाएगा तो 5500 plus कितना हो जाएगा तो 925 तो टोटल आपका कितना हो जाएगा टोटल हो जाएगा 6425 दोस्तों यह है तुमारा आंसर वर्चुली हमने continuous some solve कर दिया यह वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा मैंने और मेरी टीम ने मिलके बहुत सारा effort किया हुआ है इस वीडियो को बनाने में अगर आपको पसंद आया तो please give a like और अगर आपको यह से वीडियो बार बार देखने है तो do not forget to subscribe to our channel और अगर आपको कोई भी doubt है तो comment में आप लिखिए और एक important बात अपना number whatsapp कीजिए comment के अंदर ताकि मैं group बनाऊंगा जो group का नाम होगा whatsapp group ताकि आप और मैं directly contact में रहे exam time पे अगर आपको कोई problem है तो आप मुझे whatsapp कर सकते हो all the best for your exams नमस्ते जय ही